So hello everyone, welcome back to your channel. Well, अभी तक आपने सीखे वो option strategies जो आप यूज कर सकते हैं अगर मार्केट में आपका व्यू बुलिश है या फिर बेरिश है। बट what about कि अगर आपको लग रहा है कि मार्केट ना ही ऊपर जाएगी ना ही नीचे जाएगी, वो तो साइडवेज रहेगी, तो साइडवेज अगर मार्केट चलने वाली है तो क्या उसके लिए भी कुछ option strategies है कि हम उसमें भी पैसा कमा सकते हैं? The answer is yes. आप sideways market में भी पैसा कमा सकते हैं। अगर आपको लग रहा है मार्केट न्यूट्रल रहेगी, साइडवेज रहेगी, तो क्या करना है आपको, उसके लिए एक बहुत ब्यूटीफुल स्ट्रैटेजी है जिसका नाम है Short Straddle. अब शॉर्ट करने का मतलब क्या होता है कि सेल करना। आप पोजीशन को शॉर्ट कर रहे हो मतलब आप बेच रहे हो। अब आप स्ट्रैडल में क्या बेचते हो, स्ट्रैडल को समझते हैं। स्ट्रैडल का मतलब होता है कि आप सेम स्ट्राइक, जो भी अभी स्ट्राइक प्राइस चल रहा है, इसका मतलब यह है कि एट द मनी के options को, एट द मनी में कौन-कौन से options, कॉल ऑप्शन और पुट ऑप्शन, दोनों को ही अगर ये Short Straddle होगा, शॉर्ट है, तो हम दोनों को बेच देंगे। और अगर ये लॉन्ग स्ट्रैडल होता तो क्या करते हैं आप, अगर लॉन्ग होगा, जो कि हम आने वाली स्ट्रेटजीज में सीखेंगे उन्हें कब यूज करना है, तो लॉन्ग स्ट्रैडल के अंदर आप कॉल और पुट दोनों को ही बेच देंगे। और कौन से कॉल और पुट को, सॉरी, लॉन्ग स्ट्रैडल में आप खरीदेंगे और Short Straddle में आप बेचेंगे। ये दोनों ही एट द मनी होने चाहिए। अब मैं आपको एग्जैक्टली कंप्यूटर स्क्रीन पर लेकर जाऊंगा और मैं आपको दिखाऊंगा कि sideways market में आप किस तरीके से पैसा कमाने वाले हैं। और जब हम बात करें एट द मनी options को आप बेचेंगे तो उससे फायदा क्या होगा, आपको कुछ इस तरीके का ग्राफ बनता हुआ दिखेगा एंड एक पीक पर आप पैसा कमाएंगे। So I will just show you. तो मैं यहाँ पर आपको अपनी कंप्यूटर स्क्रीन पर ले जाता हूँ एंड हम sensibull में लॉग इन कर लेते हैं। सो sensibull का लिंक भी डिस्क्रिप्शन कमेंट बॉक्स में है, so that you can also log in. Alright, यहाँ पर देखते हैं। आप जब sensibull में जाएंगे सिंपली आपको स्ट्रैटेजी बिल्डर पर जाना है एंड स्ट्रैटेजी बिल्डर पर जब आप जाएंगे आपको रेडीमेड स्ट्रैटेजीज के अंदर जब आपको मार्केट का लेकर व्यू न्यूट्रल है, यहाँ पे sideways market में आप सिंपली यहाँ पे Short Straddle पे क्लिक करेंगे। अब जब हम Short Straddle पे क्लिक करते हैं तो देखिए, जैसे मैंने बोला कि हम शॉर्ट का मतलब है बेचना, और कॉल और पुट ऑप्शन दोनों एट द मनी का हम बेच देंगे। यहाँ पे nifty क्लोज हुआ seven, uh, seventeen thousand two seven seven, मतलब ऑलमोस्ट 17,300 के आसपास। तो एट द मनी 17,300 पर आ गया। अ, 17,300 का हमने पुट ऑप्शन और कॉल ऑप्शन दोनों का, अभी आप एक लॉट यहाँ पर लिखा हुआ है, आप एक लॉट कर सकते हो, दो कर सकते हो, जितना भी आपका बजट अलाउ करता है, तो उस हिसाब से दोनों को आप शॉर्ट कर सकते हो। अगर आपको व्यू ऐसा है मार्केट को लेकर कि मार्केट यहाँ पे बहुत ज़्यादा वॉलेटाइल नहीं होगी। अब देखो आपने किया क्या, जब आपने दोनों को बेच दिया तो एक तो आपने ना थीटा लॉन्ग कर लिया अपनी पोजीशन को। थीटा लॉन्ग करने का मतलब क्या होता है कि जैसे जैसे टाइम बीतेगा आप पैसा कमाने वाले हो। अब यहां पर देखिए, एक आप ब्रेक इवन पॉइंट को यहाँ पर देखिएगा, ब्रेक इवन पॉइंट यहाँ पे आपके कितने दूर है। अभी मार्केट ऑलमोस्ट सत्रह तीन सौ पर है, मार्केट बंद हो चुकी है, वैसे मैं आपको बता रहा हूँ मार्केट सत्रह तीन सौ पे बंद हुई। तो यहाँ पे एक तो आपका ब्रेक इवन पॉइंट है ऑलमोस्ट सत्रह हजार सौ रुपए के आसपास, सो one seven zero nine three, and दूसरा है आपका सत्रह पाँच सौ के आसपास। मतलब आपको चार सौ पॉइंट्स का एक गैप मिल रहा है, एक चार सौ पॉइंट्स का डिफरेंस मिल रहा है कि अगर चार सौ पॉइंट के अंदर मार्केट रहती है एक्सपायरी तक तो आपको यहाँ पे प्रॉफिट ही होगा। मैक्स प्रॉफिट कितना होगा, पहले से लिखा हुआ है दस हजार तीन सौ रुपये, और लॉस कितना हो सकता है, अनलिमिटेड लॉस हो सकता है, अनलिमिटेड लॉस हो सकता है। तो सर ये स्ट्रैटेजी क्यों बता रहे हो आप? अनलिमिटेड लॉस इसलिए हो सकता है क्योंकि अगर मार्केट बहुत ज़्यादा बढ़ी या गिर गई यहाँ पे तो आप देखिए आपको डेफिनेटली दोनों ही जगह पे नुकसान हो सकता है। बट अगर मार्केट का आपको व्यू क्या था, देखो व्यू बहुत इंपॉर्टेंट है यहाँ पे, कि अगर आपका व्यू था मार्केट को लेकर कि मार्केट साइडवेज रहने वाली है, बहुत ज़्यादा ऊपर नीचे नहीं जाएगी, अगर मार्केट सत्रह तीन सौ के आसपास ही क्लोज हो गई तो यहाँ पर देखिए बीच में आपको मैक्सिमम प्रॉफिट होगा। मैं जूम आउट करके दिखाता हूँ आपको। तो सत्रह तीन सौ पर आपको दस हज़ार तीन सौ तीन का प्रॉफिट हो रहा है, जो मैक्सिमम प्रॉफिट है। अगर मार्केट यहीं पर रहती है तो, and this is what we are talking about expiry, अगर उससे पहले देखेंगे तो आपको साइडवेज में बहुत ज़्यादा फायदा नहीं होगा क्योंकि आप यहाँ पे थीटा लॉन्ग कर रहे हो, यहाँ पे सारे ग्रीक्स लिखे हुए हैं, डेल्टा थीटा, यहाँ पे गामा, सब कुछ लिखा हुआ है। तो आप यहाँ पे जब थीटा लॉन्ग कर रहे हो तो वक्त के बीतने से आपको फायदा होता है और ऑप्शन सेलर्स को वक्त के बीतने से ही फायदा होता है। तो चाहे अब मार्केट में अगर आपको लग रहा है कि मार्केट में मूवमेंट जो है न्यूट्रल रहने वाली है, तो आप यहाँ पे मार्केट चाहे सौ पॉइंट गिर जाए या सौ पॉइंट बढ़ जाए तो दोनों ही जगह पे आप पैसा कमाओगे। और आपके पास यहाँ पे मार्केट में खेलने के लिए चार सौ पॉइंट्स की एक पिच मिल रही है आपको। तो चार सौ पॉइंट्स का यहाँ पे डिफरेंस है। यहाँ पे आप देख सकते हैं कि अगर मार्केट एक्सपायरी पे सत्रह एक सौ पे भी क्लोज होता है तो आप तीन सौ तीन रुपये कमाने वाले हैं, और यहाँ पे मार्केट अगर सत्रह पाँच सौ के आसपास, सत्रह चार सौ नब्बे भी आ जाता है तो भी आप आठ सौ रुपये के आसपास कमाने वाले हैं। तो ये एक स्ट्रैटेजी है which you can use. But यहाँ पे मार्जिन रिक्वायरमेंट देखिए, यहाँ पे फंड्स नीडेड है एक लाख बीस हजार रुपए आपको इसे यूज करने के लिए, क्योंकि आप दोनों ही पोजीशन को शॉर्ट कर रहे हैं तो आपकी फंड्स की रिक्वायरमेंट होगी, आपको मार्जिन चाहिए होगा यहाँ पे। एंड प्रोबेबिलिटी ऑफ प्रॉफिट क्या है, सिक्सटी परसेंट यहाँ पे प्रोबेबिलिटी ऑफ प्रॉफिट है। तो इस स्ट्रैटेजी को आप कब यूज करेंगे जल्दी से बताइए कि आप Short Straddle कब यूज करेंगे। आप तब यूज करेंगे जब मार्केट साइडवेज है। बट अब मैं आपको आने वाली स्ट्रैटेजीज में ये भी बताऊंगा कि आपको स्ट्रैडल को लॉन्ग कब करना है और इससे आप कितना मुनाफा कमा सकते हैं, आप अनलिमिटेड प्रॉफिट भी कर सकते हैं। तो अभी हम इस सीरीज में यहां पे उन option strategies की बात करेंगे जो sideways market में यूज हो सकती हैं। तो एक स्ट्रैटेजी आपने सीख ली which is short straddle. आपको ये स्ट्रैटेजी कैसी लगी आप कमेंट्स में बता सकते हैं, इस वीडियो को शेयर कर सकते हैं जिससे लोगों को भी ये स्ट्रैटेजीज घर बैठे-बैठे सीखने को मिले। इसके साथ साथ आप लाइक कर सकते हैं इस वीडियो को अपना प्यार देने के लिए। सवाल भी है वो भी आप कमेंट्स में पूछेगा। अभी तक आपके पास अपना डीमेट अकाउंट नहीं है, डिस्क्रिप्शन कमेंट बॉक्स में लीडिंग ब्रोकर्स के लिंक है, आप जाके अपना डीमेट अकाउंट आज ही खुलवा सकते हैं। एंड अगर इस वीडियो को आप फेसबुक पर देख रहे हैं तुरंत फॉलो कीजिए, यूट्यूब पर देख रहे हैं सब्सक्राइब कीजिए, बेल आइकन पर क्लिक कीजिए। I will see you in the next video. Till that time you go self made.